हाँ हाँ, क्या दिक्कत नहीं है मुझे। हेलो स्टूडेंट्स, आज हम चर्चा करेंगे, आज हम डिस्कशन करेंगे भारतीय संविधान की प्रस्तावना पर, preamble of the Indian constitution. तो preamble of the Indian constitution को philosophy of the Indian constitution कहा जाता है। तो प्रस्तावना पर बढ़ने से पहले हम ये चर्चा कर लेते हैं कि संविधान क्या है, व्हाट इज द कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान क्या होता है। तो संविधान की जो कॉन्स्टिट्यूशन की बेसिक डेफिनेशन है वो होती है कि constitution is a document of rules and laws. संविधान नियमों और कानूनों का दस्तावेज होता है। तो क्या है कि संविधान एक नियमों और कानूनों का दस्तावेज है, document of rules and laws है, जिससे कि हमारे देश का पूरा देश की शासन व्यवस्था चलती है। हमारे देश की शासन व्यवस्था को कैसे चलाना है वो हमारा संविधान निर्मा-, संविधान क्या करता है, निर्धारित करता है। तो हम ये कह सकते हैं कि हमारा संविधान क्या है, हम ये कह सकते हैं कि हमारा संविधान एक किताब है, एक दस्तावेज है, एक डॉक्यूमेंट है, और उस डॉक्यूमेंट में ये लिखा है कि हमारे देश की शासन प्रणाली, हमारे देश का जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो पॉलिटिकल सिस्टम कैसे रन होगा। ये बात कहाँ लिखी है, संविधान में लिखी है। कुल मिलाकर हमारा संविधान क्या है, हमारा संविधान एक किताब है। अब हमारे संविधान एक जो कि दस्तावेज है, एक जो किताब है, उसका प्रस्तावना से क्या संबंध है। तो इसके लिए एक छोटा सा उदाहरण पहले एग्जाम्पल से हम समझते हैं कि प्रस्तावना का क्या सिग्निफिकेंस है, प्रस्तावना का क्या रोल है, प्रस्तावना का क्या महत्व है हमारे संविधान में। इस बात को समझने के लिए मैं एक छोटा सा उदाहरण आपको देता हूं। मान लीजिए कि आप मार्केट जाते हैं, बाजार जाते हैं कोई पुस्तक खरीदने के लिए। मान लीजिए कि मैंने आपसे कहा कि आप बाजार जाइए और पंडित जवाहरलाल नेहरू की लिखी हुई किताब डिस्कवरी ऑफ इंडिया, भारत की खोज को खरीद के आपको लाना है। मैंने कहा कि मैंने ये किताब पहले कभी पढ़ी नहीं है और आपको वो किताब वहीं देखना है कि अच्छी है या बुरी है, उस किताब को आप खरीद के मेरे लिए, मेरे लिए लाइए, भारत की खोज। तो मान लीजिए कि आप या मैं उस किताब को खरीदने मार्केट जाते हैं, मैंने इससे पहले उस किताब के बारे में ज़्यादा नहीं जाना है और ज़्यादा नहीं पढ़ा है। अब मैं मार्केट जाता हूँ, मैं उस किताब को उठाता हूँ। कौन सी किताब? पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा लिखी गई किताब भारत की खोज को उठाता हूँ और मैं उस किताब को, अब मान लो किताब 600 पेज की है, 700 पेजेस की बुक है, 700 पेजेस की बुक है। अब मैं उस किताब को वहां दुकान पर बैठकर तो पढ़ नहीं सकता हूं पूरा। अब मेरे पास केवल एक ही विकल्प बचता है कि उस किताब को समझने के लिए उस किताब में जो आरंभिक 2-3 पेज होते हैं, जैसे हम प्रीफेस कहते हैं, जैसे भूमिका कहते हैं, जैसे प्रस्तावना कहते हैं, जैसे उद्देशिका कहते हैं या प्रियम्बल कहते हैं, इंट्रोडक्शन कहते हैं, उन 3-4 पेजेस की मैं स्टडी करूं।
और उन तीन चार पेजेज की स्टडी करके मैं ये समझ पाऊं कि उस किताब में क्या लिखा है। देखिए, कोई भी किताब हो, चाहे वो भारत की खोज हो या महात्मा गांधी की आत्मकथा है कि सत्य के साथ मेरे प्रयोग, कोई भी किताब जो होती है उस किताब में उसके आरंभिक दो तीन पेज जो होते हैं वो हमें उस किताब के बारे में बताते हैं। तो ये बात मैंने उदाहरण क्यों दिया, क्योंकि जैसे हम भारत की खोज पुस्तक जो कि 600-700 पेज की थी उसको समझने के लिए हम उसके प्रीफेस को पढ़ रहे हैं, उसकी भूमिका के लिखे दो तीन पेज को पढ़ रहे हैं और उन आधारों पर हम ये समझ पा रहे हैं कि उस किताब में क्या लिखा हुआ है। ठीक जैसे कि मैंने कहा कि हमारा संविधान क्या है, हमारा संविधान भी एक किताब है और हमारे संविधान भी कई पेज का लिखा है, उसमें बहुत तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं, उसमें 22 अध्याय हैं, ठीक है, उसमें 12 अनुसूचियां हैं। तो इतने बड़े संविधान को हम कैसे समझें? संविधान जो कि एक किताब है और उसमें इतने सारे आर्टिकल्स लिखे हुए हैं, उस संविधान को हम कैसे समझें? तो जैसे मैंने आपको उदाहरण दिया कि पंडित नेहरू की लिखी भारत की खोज किताब को समझने के लिए हम उसके आरंभिक दो तीन पेज जिसे हम प्रस्तावना कहते हैं उसको पढ़ेंगे, ठीक उसी प्रकार हम भारत के संविधान को समझने के लिए किसको पढ़ सकते हैं? भारत के संविधान की प्रस्तावना को पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो इसका मतलब हमने क्या समझा कि प्रस्तावना हमें यह बताती है कि भारत के संविधान में क्या-क्या लिखा है। प्रस्तावना प्रियम्बल हमें यह बताती है कि भारत के संविधान में क्या-क्या लिखा है और भारत की शासन प्रणाली जो है वो संविधान के अनुसार कैसे चलेगी। ठीक है, तो इसका मतलब है जो उदाहरण हमने समझा उस उदाहरण से हमने क्या देखा कि प्रस्तावना हमें संविधान का संक्षिप्त विवरण देती है, ब्रीफ इंट्रोडक्शन देती है ऑफ our constitution. Preamble क्या हमें देती है? प्रियम्बल हमें देती है brief introduction of our constitution. प्रस्तावना हमें हमारे संविधान का ब्रीफ क्या देती है, एक, एक विवरण देती है उसका। तो हम प्रस्तावना के माध्यम से आज हम प्रस्तावना, चूंकि हम चर्चा कर रहे हैं प्रियम्बल पर, प्रस्तावना पर, तो हम यही देखेंगे कि कैसे प्रस्तावना हमें संविधान के बारे में बताती है। तो प्रस्तावना को समझने के लिए हम इसको तीन पॉइंट्स में समझेंगे। ठीक है, प्रस्तावना को समझने के लिए हम तीन पॉइंट में इसमें देखेंगे। सबसे पहले हम समझेंगे कि हमारा सोर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, पहली बात। दूसरा पॉइंट क्या है, नेचर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। और तीसरा पॉइंट हम इसमें देखेंगे noble objectives of the constitution.
तो पूरी प्रस्तावना को हम इन तीन पॉइंट्स में समझेंगे और इन्हीं तीन पॉइंट्स के माध्यम से हम ये भी समझने का प्रयास करेंगे कि प्रस्तावना हमें संविधान के बारे में क्या बताती है। ठीक है, तो प्रस्तावना एक पेज में लिखी गई है। जब आप संविधान पढ़ते हैं तो संविधान की जब प्रस्तावना को पढ़ेंगे तो केवल एक पेज में प्रस्तावना लिखी गई है। और प्रस्तावना के जो स्टार्टिंग वर्ड है, प्रस्तावना कहां से शुरू होती है कि we the people of India, हम भारत के लोग, यहां से प्रस्तावना शुरू होती है। तो प्रस्तावना के जो स्टार्टिंग वर्ड हैं वो क्या है? We the people of India. इसका मतलब है, मतलब कि हम, हिंदी में हम भारत के लोग। प्रस्तावना शुरू कहां से हो रही है, किन वर्ड से हो रही है, किन वर्ड से हो रही है, किन शब्दों से हो रही है? हम भारत के लोग, we the people of India. इसका मतलब है प्रस्तावना हमें यह बता रही है कि हम भारत के लोगों ने क्या किया है, हम भारत के लोगों ने, we the people of India ने क्या बनाया है, अपना संविधान बनाया है। अर्थात मीनिंग क्या है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का सोर्स क्या है, तो प्रेम्बल हमें यह बता रही है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का सोर्स है हम भारत के लोग, we the people of India. तो preamble tells us about the source of the Indian constitution. Preamble प्रस्तावना हमें भारतीय संविधान के स्रोत के बारे में बताती है, मतलब कि बताती है कि who are the makers of the Indian constitution, Bharat के संविधान के निर्माता कौन है। तो प्रेम्बल हमें यह बात बताती है कि people of the India are the makers of the Indian constitution, Bharat के लोग भारत के संविधान के निर्माता हैं। ये बात हमें कौन बताती है? प्रस्तावना ये बात हमें बताती है, समझे। तो प्रस्तावना का क्या महत्व है, what is the significance of our preamble, हमारे प्रस्तावना का क्या महत्व है। पहला महत्व हमारी प्रस्तावना का ये है, और प्रस्तावना पढ़कर हम ये समझ सकते हैं कि भारत के लोगों ने भारत के संविधान का निर्माण किया है। प्रस्तावना पढ़कर हम ये समझ सकते हैं कि भारत के लोग ही वह हैं, वह शक्ति है, वह पावर है जिन्होंने भारत के संविधान का निर्माण किया है। तो प्रस्तावना का यही महत्व है, पहला महत्व। पहला इंपोर्टेंस क्या है, सिग्निफिकेंस क्या है प्रेम्बल का? पहला है कि प्रेम्बल हमें बताती है कि भारत के संविधान के निर्माता भारत के लोग हैं। मतलब भारत का जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है, भारत की जो राजनीतिक संरचना है या भारत का जो संविधान है, उसके निर्माता भारत के लोग हैं। अर्थात भारत के लोग ही सबसे शक्तिशाली लोग हैं। अब आपसे एक सवाल पूछता है अक्सर एग्जाम में, आपसे ऑब्जेक्टिव एग्जाम में सवाल कैसे पूछता है कि भारत की संप्रभु शक्ति, सॉवरेन पावर किसमें वेस्टेड है, किसमें निहित है? तो कहेंगे भारत के लोगों में निहित है। और ये बात हमें कौन बता रही है? यह बात हमें भारत की प्रस्तावना बता रही है। आपसे ये भी सवाल पूछ सकते हैं कि भारत में संविधान का निर्माण किसने किया? भारत के लोगों द्वारा किया गया, भारत की संविधान सभा द्वारा किया गया, ब्रिटिश सरकार द्वारा किया गया, ऐसे आपको क्या कर सकते हैं, विकल्प दे सकते हैं। तो इसमें आंसर होगा भारत के लोगों द्वारा किया गया, क्योंकि प्रस्तावना हमें बता रही है कि भारत के संविधान के निर्माता, makers of the Indian constitution कौन है? पीपल ऑफ द इंडिया है, भारत के लोग हैं। तो एक बात प्रस्तावना से हमें यह समझ आती है। अब एक प्रश्न यहाँ आता है, एक क्वेश्चन यहाँ यह आता है कि हम भारत के लोगों ने, हम भारत के लोगों ने जो संविधान बनाया, हम भारत के लोगों ने जो संविधान बनाया वो संविधान कैसा है, वो संविधान कैसा है, वो संविधान जो बनाया उस संविधान की प्रकृति कैसी है, उस संविधान का नेचर कैसा है, ये सवाल यहाँ आता है। तो अब इसके बारे में हमें कौन बताएगा कि भारत की राजनीतिक व्यवस्था कैसी है, इस बारे में हमें कौन बताएगा कि भारत के संविधान की प्रकृति कैसी है, इस बारे में भी हमें कौन बताता है, इस बारे में भी हमें प्रस्तावना बताती है। तो पहली बात समझो ध्यान से, प्रस्तावना क्या कहती है? Preamble of the Indian Constitution tells us about the source of the Indian Constitution. Preamble क्या कहती है कि source of the Indian Constitution is people are people of the India, Bharat के लोग हैं। दूसरी बात है कि हम भारत के लोगों ने जो एक संविधान बनाया तो उस संविधान की प्रकृति, उस संविधान की प्रकृति, नेचर कैसा है, ये बात हमें कहां से पता चलती है? ये बात भी हमें संविधान से ही पता चलती है, संविधान की प्रस्तावना से पता चलती है। क्योंकि जब आप प्रस्तावना को पढ़ते हैं तो प्रस्तावना लिखा है कि हम भारत के लोग, we the people of India, Bharat को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, संपूर्ण सॉवरेन, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समझे, प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, सोशलिस्ट, सेकुलर, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक। हिंदी वाले, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाते हैं। ये कहां लिखा है? ये प्रस्तावना में, प्रियम्बल में लिखा है। मतलब लिंक समझो, हम भारत के लोगों ने, हम भारत के लोगों ने एक संविधान बनाया और जो संविधान बनाया वो संविधान अपनी प्रकृति, अपने नेचर में कैसा है, वो सॉवरेन है, अपनी प्रकृति में वो सोशलिस्ट है, सेकुलर है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है। तो अब है कि इस सॉवरेन का मतलब क्या होता है? अगर हम कहें कि Indian constitution, Indian political system, Bharat का संविधान और भारत की राजनीतिक व्यवस्था अपनी प्रकृति में प्रभुत्व संपन्न है, सॉवरेन है, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब होता है कि इनर मामलों में और एक्सटर्नल मामलों में, इंटरनल मामलों में और एक्सटर्नल मामलों में डिसीजन मेकिंग पावर जो है वो भारत के लोगों के पास है। इसका सॉवरेन का मतलब होता है। सोशलिस्ट का मतलब क्या होता है कि जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन के जो चीज रिसोर्सेज होते हैं उन पर किसका कंट्रोल होता है, ओनरशिप होता है, ऑफ द गवर्नमेंट होता है। सेकुलर का क्या मतलब होता है? सेकुलरिज्म मतलब का separation between state and politics और रिलीजन, मतलब कि पंथ और राजनीति के बीच पृथक्करण होना चाहिए। जैसे भारत की सरकार का अपना कोई धर्म नहीं है, भारत में भारत के जो लोग हैं उनके अपने अपने धर्म हैं, लेकिन भारत की सरकार कैसी है? सेकुलर है। भारत का कोई स्टेट रिलीजन नहीं है, राजधर्म नहीं है। ये सेकुलर का मतलब होता है। डेमोक्रेटिक, जनतंत्र, लोकतंत्र, जनता का शासन। हमारा शासन कैसे चलता है कि हम भारत के लोग अपने प्रतिनिधि चुनते हैं, वो प्रतिनिधि जाके हमारे लिए कानून बनाते हैं, तो जनतंत्र का यही मतलब होता है। अब है रिपब्लिक का मतलब क्या होता है कि भारत का जो राष्ट्र प्रमुख है, हेड ऑफ द नेशन है, वो कौन है? प्रेसिडेंट है, राष्ट्रपति। राष्ट्रपति इनडायरेक्टली भारत के लोगों द्वारा चुना जाता है, तो उसको हम रिपब्लिक बोलते हैं। ठीक है, तो ये हमने उसके टर्म के अर्थ समझ लिए कि इनका मीनिंग, इनका मानी क्या होता है, इनका अर्थ क्या होता है। ठीक है, तो हम भारत के लोगों ने क्या किया, एक संविधान बनाया, और जो संविधान अपनी प्रकृति में कैसा है, सॉवरेन है, सोशलिस्ट है, सेकुलर है और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है। हम भारत, अब देखिए एक नया क्वेश्चन यहाँ आता है, एक नया सवाल यहाँ आता है कि हम भारत के लोगों ने, थोड़ा ध्यान दीजिए, हम भारत के लोगों ने एक संविधान बनाया जो संविधान अपनी प्रकृति में कैसा है, सॉवरेन है, सोशलिस्ट है, सेकुलर है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है। तो अब सवाल यह है कि हम भारत के लोगों ने एक जो संविधान बनाया जो कि ऐसा है, तो ये संविधान क्यों बनाया? हम संविधान क्यों बनाना चाहते थे? हमने जो संविधान बनाया वो संविधान क्या करना चाहता है? वह संविधान किन उद्देश्यों को प्राप्त करना चाहता है? किन उद्देश्यों को, उद्देश्य, किन उद्देश्यों को प्राप्त करना चाहता है वह संविधान? समझ रहे हैं आप? हम भारत के लोगों ने जो एक संविधान बनाया, हम भारत के लोगों ने जो एक संविधान बनाया, हम भारत के लोगों ने जो एक संविधान बनाया, तो उस संविधान का उद्देश्य क्या है, ऑब्जेक्टिव्स क्या है, ये बात भी हमें कौन बताता है? ये बात भी हमें हमारे संविधान की प्रस्तावना बताती है। जब हम प्रस्तावना को आगे पढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं तो हम कहते हैं कि हम भारत के लोगों ने एक संविधान बनाया और ये संविधान हमारा कैसा होगा, ऐसा होगा। तो अब प्रस्तावना कहती है कि इसके हमारे संविधान के उद्देश्य क्या है, ऑब्जेक्टिव्स क्या है। तो कहते हैं सबसे पहला ऑब्जेक्टिव है हमारा जस्टिस। हमें किसको पाना है? न्याय को पाना है हमें। फिर किसको पाना है हमें? फ्रीडम को पाना है। फिर किसको पाना है हमें? इक्वालिटी को पाना है। फिर किसको पाना है हमें? Dignity of individual, dignity of इंडिविजुअल। और किसको पाना है? फ्रेटर्निटी को, ठीक है, फ्रेटर्निटी को पाना है। और किसको पाना है? इंटीग्रिटी, यूनिटी, यूनिटी, ठीक है, unity and integrity of nation, ठीक है, समझ रहे हैं? हम भारत के लोगों ने भारत का जो एक संविधान बनाया है वो अपनी प्रकृति में ऐसा है, कैसा है? सोवरेन है, सोशलिस्ट है, सेकुलर है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है। तो हमारे संविधान का उद्देश्य क्या है? हमारा संविधान किन चीजों को पाना चाहता है? हमारा संविधान को क्या स्थापित करना है, क्या इंश्योर करना है? जस्टिस करना है। कितने टाइप का जस्टिस करना है? तीन तरह का जस्टिस करना है, सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय स्थापित करना है, स्वतंत्रता स्थापित करनी है, फ्रीडम, आजादी। कैसी आजादी स्थापित करनी है? थॉट की आजादी स्थापित करनी है, एक्सप्रेशन की आजादी स्थापित करनी है, विचार की आजादी स्थापित करनी है, अभिव्यक्ति की आजादी स्थापित करनी है, विश्वास, बिलीफ की आजादी स्थापित करनी है, वर्शिप की आजादी, उपासना की आजादी स्थापित करनी है, और किसकी आजादी करनी है? रिलीजन, धर्म की आजादी करनी है। मतलब कि जस्टिस कितने तरीके के हैं? तीन प्रकार के न्याय की बात की गई है। और आजादी कितने तरीके की है? पांच प्रकार की। न्याय कौन कौन सा? सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक, ठीक है, सोशल है, इकोनॉमिक है और पॉलिटिकल है। फ्रीडम कितने प्रकार की? पांच प्रकार की, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना, पांच प्रकार की। थॉट है, एक्सप्रेशन है, बिलीफ है, रिलीजन है और वर्शिप है। अब एक इक्वालिटी कितने तरीके की? इक्वालिटी दो तरीके की, अवसर और प्रतिष्ठा की समानता, अपॉर्चुनिटी और स्टेटस का क्या इक्वालिटी को इंश्योर करना है। तो देखिए ये सवाल आपसे ऑब्जेक्टिव बना के कैसे पूछते हैं कि भारत के संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार के जस्टिस की बात की गई है, दे देगा एक दो तीन चार। कहेगा भारत के संविधान में कितने प्रकार के फ्रीडम, आजादी की बात की गई है प्रस्तावना में, तो दे देगा दो तीन चार पांच। तो आपको ये चीज है, कितने प्रकार की समानता की बात की गई है प्रस्तावना में, तो कहेगा दो प्रकार की समानता, ठीक है। तो हमारे संविधान को क्या स्थापित करना है? न्याय करना है, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, स्वतंत्रता स्थापित करनी है, पांच प्रकार की विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना, दो प्रकार की समानता स्थापित करनी है, अवसर और प्रतिष्ठा की समानता, ठीक है। और क्या करना है? व्यक्ति की गरिमा। व्यक्ति की गरिमा क्या है कि सभी लोग धर्म जाति से अलग-अलग नहीं होंगे, धर्म जाति के आधार पर व्यक्ति से भेदभाव नहीं किया जाएगा। व्यक्ति गरिमा क्या है? ऐसा नहीं हो सकता है कोई व्यक्ति नीचे बैठा हुआ है, कोई व्यक्ति ऊपर बैठा हुआ है, समझ रहे हो? तो व्यक्ति की गरिमा को भी स्थापित करना है। फ्रेटर्निटी क्या करना है? भाईचारे को भी स्थापित करना है, भाईचारे को भी स्थापित करना है। भाईचारा क्या है कि सभी लोग मिलजुल कर रहे हैं, धर्म जाति से परे होकर क्या करें, एक साथ मिल, मिलजुल कर सभी लोग रह रहे हैं, तो ये फ्रेटर्निटी कहला रही है, समझ रहे हैं। और क्या करना है संविधान को?
हमारे राजनीतिक व्यवस्था को क्या करना है? देश की एकता और अखंडता को सुनिश्चित करना है। तो ये क्या है? उद्देश्य है। किसके उद्देश्य हैं? हमारे संविधान के उद्देश्य हैं। अब सवाल ये है, क्वेश्चन ये है कि justice, freedom, equality, dignity of individual और fraternity, unity and integrity of nation, इन सब ऑब्जेक्टिव्स में से, इन सभी उद्देश्यों में से सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या होता है? कितने उद्देश्य हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। जो छह उद्देश्य जो कि हमारी प्रस्तावना में लिखे हुए हैं, इन उद्देश्यों में से सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है? न्याय है, स्वतंत्रता है, समानता है, व्यक्ति की गरिमा है, बंधुता है या राष्ट्र की एकता और अखंडता है। तो इन सभी उद्देश्यों में से, इन सभी उद्देश्यों में से सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है? बिल्कुल यही उद्देश्य है सबसे महत्वपूर्ण। सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है? ये राष्ट्र की एकता और अखंडता। क्योंकि अगर राष्ट्र की एकता और अखंडता रहेगी, अगर unity and integrity of the nation रहेगी, तो ही तो स्वतंत्रता रहेगी, तभी तो समानता रहेगी, तभी व्यक्ति की गरिमा रहेगी, तभी तो बंधुता रहेगी, और तभी क्या रहेगा? न्याय भी सुनिश्चित हो पाएगा। इसलिए कहा जाता है कि the uppermost vision of our constitution makers was to ensure unity and integrity of the nation. इसलिए क्या कहा जाता है कि हमारे संविधान निर्माता जो संविधान बना रहे थे, उनका सबसे प्रमुख लक्ष्य था राष्ट्र की एकता और अखंडता को सुनिश्चित करना। समझ रहे हो? तो इन सभी उद्देश्यों में सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है? आपसे सवाल पूछेगा ना, आपसे सवाल पूछेगा कि हमारी प्रस्तावना जिन उद्देश्यों की बात करती है, उन उद्देश्यों में सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है? कहेगा न्याय है, स्वतंत्रता है, समानता है या राष्ट्र की एकता और अखंडता है। तो निश्चित रूप से राष्ट्र की एकता और अखंडता आंसर होगा। समझ रहे हो? आपसे सवाल क्या पूछेगा कि हमारी संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार के न्याय की बात की गई है? न्याय, तो आप कहोगे तीन तरह की न्याय की बात की गई है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। आपसे सवाल क्या पूछेगा कि हमारे संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार की स्वतंत्रता की बात की गई है? तो पांच प्रकार की स्वतंत्रता की बात की गई है। आपसे सवाल क्या पूछेगा कि हमारे संविधान की प्रस्तावना में कितने प्रकार की इक्वालिटी की बात की गई है? तो दो प्रकार की इक्वालिटी की बात, ठीक है, equality of status and equality of opportunity, correct. आपसे एक चीज और भी पूछता है, आपको ये सीक्वेंस से मिलाने के लिए दे देगा कि हमारे संविधान की प्रस्तावना में पहले कौन सा वर्ड आया है। कहेगा पहले जस्टिस आया है, फ्रीडम आया है, इक्वालिटी आया है। तो सबसे पहले वर्ड कौन सा आया है? जस्टिस आया है, उसके बाद फ्रीडम है, फिर इक्वालिटी है। इस सीक्वेंस से मैंने लिखा हुआ है। ऐसे ही आपसे यहां भी पूछ सकता है सीक्वेंस से, ठीक है। तो ये चीजें याद रखने वाली हैं। एक तो होता है कि हम पढ़ रहे हैं, दूसरा है कि उस पढ़ने को एग्जाम के पर्सपेक्टिव से पढ़ रहे हैं कि क्वेश्चन किससे, किस टाइप से फॉर्म, फॉर्म होंगे, क्वेश्चंस का जो फॉर्मेशन रहेगा वो कैसा होगा। तो आपसे ये पूछ सकता है कि न्याय कितने प्रकार का है, स्वतंत्रता कितने प्रकार की है, और इन सभी उद्देश्यों में सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है, एक बात। दूसरा है कि आपसे ये पूछ सकता है कि हमारे संविधान की प्रस्तावना में, preamble of the constitution में, जो भारत की पॉलिटिकल सिस्टम या भारत के संविधान का जो नेचर है वो किस टाइप का नेचर है, तो लिख देगा उसमें सॉवरेन है, सोशलिस्ट है, सेकुलर है, और लिख देगा फेडरल है।
क्योंकि फेडरल वर्ड तो नहीं आया है हमारे प्रस्तावना में, तो वो गलत हो जाएगा। तीन तरह का है, ठीक है। तो ये जो पांच बातें की गई हैं ये पूछेगा आपसे एग्जाम में, और ये भी पूछ लेगा कि इन्हें भी सीक्वेंस से मिलाओ कि पहले कौन सा वर्ड आया है, पहले सॉवरेन आया है, फिर सोशलिस्ट आया है, फिर सेकुलर आया है, फिर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, ऐसे सीक्वेंस से मिलाने के लिए दे देगा। तो ये सब क्वेश्चंस जो हैं इस चैप्टर से बहुत बनते हैं आपके, ठीक है, और बनने के चांस भी हैं, समझ रहे हैं। तो देखो हमने पढ़ा कि प्रस्तावना हमें क्या बता रही है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना हमें क्या बता रही है। संविधान की प्रस्तावना सबसे पहले हमें बता रही है कि हमारे संविधान का सोर्स क्या है, हमारे संविधान का स्रोत क्या है, हमारे संविधान का निर्माण किसने किया है। तो प्रस्तावना कह रही है कि हम भारत के लोगों ने भारत के संविधान का निर्माण किया है। दूसरी बात है कि हम भारत के लोगों ने जिस संविधान का निर्माण किया है उस संविधान की प्रकृति, उस संविधान का नेचर कैसा है। तो प्रस्तावना हमें बता रही है कि उस संविधान, हमारा संविधान कैसा है, सॉवरेन है, सोशलिस्ट है, सेकुलर है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है। अब बात है कि हम भारत के लोगों ने, हम भारत के लोगों ने जो एक संविधान बनाया जो अपनी प्रकृति में इस टाइप का है, इस प्रकार का है, उस संविधान के उद्देश्य क्या है, ऑब्जेक्टिव्स क्या है, वो संविधान क्या करना चाहता है, किन लक्ष्यों और उद्देश्यों को पाना चाहता है। तो प्रस्तावना कहती है कि वो संविधान क्या करना चाहता है, न्याय को स्थापित करना चाहता है, स्वतंत्रता को स्थापित करना चाहता है, समानता को स्थापित करना चाहता है, व्यक्ति की गरिमा को स्थापित करना चाहता है, बंधुता को स्थापित करना चाहता है और राष्ट्र की एकता और अखंडता को स्थापित करना चाहता है, ठीक है। तो ये प्रस्तावना हमें ये वाली बातें बताती है। तो अब प्रस्तावना हमें क्या बता रही है, प्रस्तावना हमें बता रही है कि हमारा संविधान एक तो भारत के लोगों ने बनाया है, दूसरा है कि उसकी प्रकृति ऐसी और इसके उद्देश्य ऐसे हैं। तो प्रस्तावना हमें हमारे संविधान का संक्षिप्त विवरण देती है, समझ रहे हो आप, संक्षिप्त विवरण दे, विवरण देती है, उसका संक्षिप्त रूप से बताती है कि हमारा संविधान कैसा है और हमारे संविधान के क्या कार्य हैं। प्रस्तावना बताती है कि हमारा संविधान ऐसा है और हमारे संविधान के ये वाले कार्य हैं, फंक्शंस हैं, ये करना है संविधान को। प्रस्तावना हमें क्या बताती है कि हमारे संविधान का स्रोत क्या है। तो ये महत्व है प्रस्तावना का, सिग्निफिकेंस है प्रस्तावना का। बिकॉज preamble, preamble क्या करती है, preamble tells us about the source of the constitution, about the nature of the constitution and about the objectives of the constitution. तो ये महत्व है प्रस्तावना का, ठीक है। तो हम बच्चों, हमने आज चर्चा जो की है वो प्रस्तावना पर की है। तो मैं डॉक्टर फैयाज हुसैन आपके साथ भारतीय संविधान और राज्य व्यवस्था, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एंड पॉलिटी का पूरा चैप्टर कवर करके चलूंगा, लेके चलूंगा, ठीक है। और हम जो पढ़ेंगे तो पढ़ने का हमारा जो मेथड रहेगा वो बहुत फैक्चुअल भी नहीं रहेगा और केवल कंसेप्चुअल भी नहीं रहेगा, मतलब तथ्यों के आधार पर भी नहीं पढ़ेंगे और अवधारणा के आधार पर नहीं पढ़ेंगे। हम दोनों चीजों को एक साथ मिलाकर पढ़ेंगे। जैसे हमने प्रस्तावना को पढ़ा तो ये हमने कंसेप्चुअल बेसिस पर प्रेम्बल को समझा, लेकिन उसमें हमने फैक्ट कैसे इंक्लूड कर लिए। जैसे मैंने आपसे कहा कि आपसे न्याय से पूछेगा, आपसे स्वतंत्रता से पूछेगा, आपसे समानता से पूछेगा। तो पढ़ने की जो स्ट्रेटजी होगी हमारी और मेरी जो पढ़ाने की स्ट्रेटजी होगी आपको भारतीय संविधान और राज्य व्यवस्था, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एंड पॉलिटी की, वो कैसी होगी?
फैक्ट के साथ साथ कंसेप्ट पर भी हम ध्यान देंगे, ठीक है, क्योंकि फैक्ट्स रटने से आप भूल सकते हैं, लेकिन जब एक बार कंसेप्ट क्लैरिटी आ जाएगी, अवधारणा की समझ आप में विकसित हो जाएगी, तो फिर हमें पढ़ना बहुत आसान हो जाएगा और फैक्ट्स आसानी से याद हो जाते हैं, ठीक है। तो हमने जो प्रस्तावना को समझने का प्रयास किया, पहले हमने एक अवधारणा के रूप में समझा, एक कंसेप्ट के रूप में समझा कि प्रस्तावना क्या कहती है, और उसमें हमने बीच-बीच में फैक्ट्स को समझ लिया कि आपके एग्जाम्स में कैसे इससे पूछा जाएगा, आपके एग्जाम में कैसे क्वेश्चन जो है वो आपके बनाए जाएंगे। तो पूरे संविधान को, जो चूंकि पूरे संविधान पर लेक्चर मैं ही आपके साथ लूंगा, तो पूरे संविधान को हमारा जो पढ़ने का तरीका होगा वो कैसा होगा, कंसेप्ट के साथ साथ फैक्ट और फैक्ट के साथ साथ कंसेप्ट को पढ़ेंगे। क्योंकि बेटा देखो, दो चीजें होती हैं, एक होता है भारत का संविधान, एक होता है भारत की राज व्यवस्था। indian constitution है और इंडियन पॉलिटी है। कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब होता है थ्योरेटिकल एस्पेक्ट और पॉलिटी का मतलब होता है उसका बिहेवियरल एस्पेक्ट। तो आपको केवल ऐसा नहीं है केवल कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ना है, आपको उसके व्यवहारिक पक्ष को भी पढ़ना होता है। तो हमारा जो पढ़ने की स्ट्रेटजी रहेगी वो सैद्धांतिक पक्ष के साथ साथ व्यवहारिक पक्ष की भी रहेगी, अर्थात कि हम फैक्ट को तो पढ़ेंगे, लेकिन फैक्ट को पढ़ने से पहले हम क्या समझेंगे, हम पूरी अवधारणा को समझेंगे, पूरे कंसेप्ट को समझेंगे, और उस कंसेप्ट को जब एक बार बिल्ड कर लेंगे तो उस कंसेप्ट को बिल्ड करने के बाद उसमें फैक्ट्स हम इंक्लूड कर देंगे और हमारा एक जो कहते हैं ना, एक पूरी तैयारी, कॉम्प्रीहेंसिव प्रिपरेशन हो जाएगी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एंड पॉलिटी की। आपने सुना होगा ना, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एंड पॉलिटी। तो ना तो हम केवल कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ेंगे, ना केवल पॉलिटी पढ़ेंगे, हम क्या पढ़ेंगे, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एंड पॉलिटी। इसका सीधा सा मतलब होता है कि हमारे पढ़ने का जो मेथड रहेगा वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन मतलब फैक्ट, इंडियन पॉलिटी मतलब कंसेप्ट, मतलब फैक्ट और कंसेप्ट दोनों को पढ़ेंगे। मैं पहले कंसेप्ट पर ज्यादा बल दूंगा और फैक्ट्स तो आप अपने आप ही याद कर लोगे जब एक बार कंसेप्ट क्लैरिटी हो जाएगी। तो मैं डॉक्टर फैयाज हुसैन आपके साथ पूरे पॉलिटी को इसी तरीके से लेके चलूंगा, तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए, गैलेक्सी के साथ पढ़िए और अपनी सफलता को सुनिश्चित करिए, क्योंकि हमारे पढ़ाने का जो तरीका है वो कंसेप्ट के साथ फैक्ट और एग्जाम ओरिएंटेड है। तो आप हमारे साथ जुड़ें और पढ़ें और अपने उज्जवल भविष्य को सुनिश्चित करिए। धन्यवाद।